आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह की गिरफ्तारी के खिलाफ आम आदमी पार्टी chandigarh में प्रदर्शन कर रही है। chandigarh में जो बीजेपी का दफ्तर है वहां पर जाने का जो आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो प्रयास कर रहे हैं, उनको यहां पर रोका गया है पुलिस के द्वारा बैरिकेटिंग करके। आप देखिए इस वक्त पुतला जलाया गया है, ईडी का, cbi का और केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया गया है आम आदमी पार्टी के द्वारा। सामने आपको दिखाना चाहेंगे बैरिकेड के ऊपर काफ़ी जो कार्यकर्ता हैं वो बैरिकेड के ऊपर चढ़े हुए हैं, वो आगे जाना चाहते हैं। दूसरी तरफ पंजाब बीजेपी का दफ्तर है chandigarh में, जहां पर ये लोग जाकर घेराव करना चाहते हैं, लेकिन फिलहाल इनको पुलिस ने रोक दिया। आप देखिए लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है आम आदमी पार्टी के द्वारा और पुतले को भी आग के हवाले किया गया है। तो नाराजगी जताई जा रही है जिस तरह से राज्यसभा सांसद संजय सिंह को गिरफ्तार किया गया है उसको लेकर आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो नाराज हैं। केंद्र सरकार पर ईडी और cbi जैसी केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग का इस्तेमाल लगा रहे हैं और chandigarh में भी आम आदमी पार्टी के द्वारा जोरदार प्रदर्शन किया जा रहा है। chandigarh से कैमरामैन बीर सिंह के साथ मोहित मल्होत्रा, TV9। Sanjay Singh की गिरफ्तारी को लेकर दिल्ली से chandigarh तक काफी हंगामा मचा है। आम आदमी पार्टी के द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं chandigarh के सेक्टर 37 में, जहां पर पंजाब बीजेपी दफ्तर की ओर जाने का आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता प्रयास कर रहे हैं, घेराव करना चाहते हैं। केंद्रीय एजेंसियों ईडी और cbi के दुरुपयोग का आरोप लगाया जा रहा है आम आदमी पार्टी के द्वारा, लेकिन इन कार्यकर्ताओं को वाटर कैनन से पीछे खदेड़ा जा रहा है। देखिए आंसू गैस के गोले यहां पर छोड़े गए हैं, आपको दिखाना चाहेंगे सीधी तस्वीरें। आंसू गैस के गोले भी यहां पर फायर किए जा रहे हैं। कार्यकर्ताओं को पीछे खदेड़ने का लगातार प्रयास किया जा रहा है, लेकिन आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता नाराज हैं संजय सिंह की गिरफ्तारी को लेकर और लगातार बीजेपी दफ्तर की ओर जाने का प्रयास कर रहे हैं। chandigarh में संजय सिंह की गिरफ्तारी को लेकर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता उग्र हो गए हैं, बीजेपी दफ्तर का घेराव करना चाहते हैं। आप देखिए इस वक्त वाटर कैनन चला दिया गया है chandigarh police के द्वारा और आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को पीछे खदेड़ा जा रहा है। ये लोग बैरिकेड्स को तोड़कर आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन फिलहाल यहाँ पर आप देखिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया है और कार्यकर्ताओं को पीछे खदेड़ा जा रहा है। केंद्रीय एजेंसी ईडी और cbi का दुरुपयोग कर रही है केंद्र सरकार, ये आरोप लगाया गया है आम आदमी पार्टी के द्वारा। और chandigarh में जो बीजेपी दफ्तर है वहां का घेराव करने के लिए कार्यकर्ता आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन इस वक्त यहां पर वाटर कैनन चलाकर इन कार्यकर्ताओं को पीछे खदेड़ा गया है। आप देखिए कार्यकर्ता उग्र हो रहे थे, बैरिकेड्स को हटाकर तोड़कर आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन इस वक्त chandigarh police ने वाटर कैनन चलाकर इन कार्यकर्ताओं को पीछे खदेड़ दिया। आप देखिए ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं chandigarh के सेक्टर 37 में पंजाब बीजेपी दफ्तर की ओर ये पूरा का पूरा हंगामा हो रहा है। जो कार्यकर्ता हैं आम आदमी पार्टी के वो आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन फिलहाल उनको वाटर कैनन चलाकर पुलिस के द्वारा पीछे खदेड़ने का लगातार प्रयास किया जा रहा है, लेकिन कार्यकर्ता पीछे जाने को तैयार नहीं है और लगातार संजय सिंह की गिरफ्तारी पर दिल्ली से लेकर chandigarh तक लगातार बवाल मचा हुआ है। संजय सिंह की गिरफ्तारी को लेकर दिल्ली से chandigarh तक काफी हंगामा मचा है। आम आदमी पार्टी के द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं chandigarh के सेक्टर 37 में, जहां पर पंजाब बीजेपी दफ्तर की ओर जाने का आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता प्रयास कर रहे हैं, घेराव करना चाहते हैं। केंद्रीय एजेंसियों ईडी और सीबीआई के दुरुपयोग का आरोप लगाया जा रहा है आम आदमी पार्टी के द्वारा, लेकिन इन कार्यकर्ताओं को वाटर कैनन से पीछे खदेड़ा जा रहा है। देखिए आंसू गैस के गोले यहाँ पर छोड़े गए हैं, आपको दिखाना चाहेंगे सीधी तस्वीरें। आंसू गैस के गोले भी यहाँ पर फायर किए जा रहे हैं। कार्यकर्ताओं को पीछे खदेड़ने का लगातार प्रयास किया जा रहा है, लेकिन आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता नाराज हैं संजय सिंह की गिरफ्तारी को लेकर और लगातार बीजेपी दफ्तर की ओर जाने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए अभी आंसू गैस के गोले यहाँ पर छोड़े गए हैं और आपको मैं दिखाना चाहूँगा आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनको पीछे खदेड़ दिया गया है। आंसू गैस के गोले चलाए गए, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया और बीजेपी दफ्तर की ओर जाने का लोग प्रयास कर रहे थे, लेकिन इनको पीछे खदेड़ा गया है। आप देखिए ये तमाम लोग हैं, वाटर कैनन चले, आंसू गैस चले, आप आगे जाना चाह रहे थे, रोक दिया गया। देखिए इस तमाम जो कार्यकर्ता हैं उनको पीछे कर दिया गया। आप लोग यहाँ आए थे, किस बात को लेकर बीजेपी दफ्तर जाना चाह रहे हैं आप?
आपको पता ही है जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी भारत के किसी भी ईमानदार नेता को नहीं छोड़ रही है और जितने भी करप्ट है उनको ज्वाइन करवा रही है। जहां मोहाली से हम आए हैं, डॉक्टर बलबीर आंसू गैस के गोले छोड़े गए हैं, बलबीर सिंह सिद्धू 300।
आंसू गैस के गोले छोड़े गए, तो आंसू गैस के गोले छोड़े गए हैं और लगातार कार्यकर्ताओं को पीछे खदेड़ दिया गया है।